Good morning children. Today I will explain you chapter 6 birds. आज मैं आपको चैप्टर सिक्स बर्ड्स पढ़ाऊँगी। बर्ड्स का मतलब होता है पक्षी। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि पक्षी किस किस तरह के होते हैं, उनके बॉडी फीचर कैसे कैसे होते हैं। You must have seen many kinds of birds in your surroundings. Surroundings का मतलब होता है अपने आसपास। सीन का मतलब होता है देखना। मैनी काइंड्स मतलब बहुत सारी तरह के। आपने अपने आसपास बहुत सारी तरह के बर्ड्स देखे होंगे। There are more than nine thousand varieties of birds on the earth. Earth पर नाइन थाउज़ेंड से भी ज़्यादा बर्ड्स पाए जाते हैं। Birds have very interesting body parts such as claws, beaks and wings. Birds के जो बॉडी पार्ट्स होते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं, जैसे कि क्लॉज, क्लॉज यानी पंजे, बीक, बीक यानी चोंच, विंग, विंग्स यानी पंख। देखो ये जो बीक होती है ये बर्ड्स को खाना खाने में हेल्प करती है। ये जो क्लॉज होते हैं ये बर्ड्स को पेड़ पे बैठने में हेल्प करते हैं और ये जो विंग्स होते हैं ये बर्ड्स को उड़ने में हेल्प करते हैं। तो इसके जो बॉडी पार्ट्स है वो अलग अलग तरह के काम करते हैं, इसलिए वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं। The body of birds is covered with feathers. Feathers मतलब भी पंख होता है। जो बर्ड की जो बॉडी होती है वो फीदर से ढकी होती है, पंख से ढकी होती है, इन्हें हम फीदर्स कहते हैं। Do birds fly? Birds कैसे उड़ते हैं? फ्लाई मतलब उड़ना। Most birds can fly in the air. अधिकतर पक्षी हवा में उड़ पाते हैं। They fly with the help of their wings. वे अपने परों की सहायता से या पंखों की सहायता से उड़ते हैं। They have a very light boat shaped body which helps them to fly. उनकी जो बॉडी होती है लाइट यानी बहुत हल्की होती है, वजन नहीं होता उसमें। बोट शेप्ड होती है, नौकाकार होती है, जिसकी सहायता से वो आराम से हवा में उड़ सकते हैं। Their body shape is called streamline. उनका जो बॉडी शेप होता है वो स्ट्रीम लाइन होता है, धारा प्रवाह होता है। It is thin at the front and broad at the back. ये आगे की तरफ से थिन यानी पतला होता है और पीछे की तरफ से ब्रॉड यानी कि चौड़ा होता है। This type of shape of the body helps birds to fly through the air easily. इस तरह का जो शेप है बॉडी का वो बर्ड्स को हवा में उड़ने में आसानी आसान करता है या उसकी सहायता करता है, क्योंकि अगर वो पूरा मोटा होता है या पूरा एक जैसा होता है तो वो हवा में नहीं उड़ पाता। वो आगे से तीखा होता है, इसलिए वो हवा को चीरता हुआ आसानी से आगे बढ़ जाता है।
The tail of bird helps it to change direction while flying. Tail यानी पूंछ। बर्ड्स की जो पूंछ है वो उसको उड़ते वक्त डायरेक्शन चेंज करने में उसकी हेल्प करती है। जैसे कि बर्ड अगर सीधा सीधा उड़ता है और अगर उसको मुड़ना होता है तो वो अपनी पूंछ को हिला देता है, जिससे उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। When birds fly their wings move up and down in two direction. जब बर्ड उड़ते हैं तो उनके जो विंग्स हैं, उनके जो पंख है वो ऊपर और नीचे की तरफ, अप एंड डाउन मतलब ऊपर और नीचे की तरफ दो डायरेक्शन में हिलते हैं। एक बार ऊपर जाते हैं और एक बार नीचे जाते हैं। The upward and backward movement of birds is called upstroke. Upward यानी कि जब वो पंखों को ऊपर या पीछे की तरफ ले जाता है तो इस मूवमेंट को कहते हैं अपस्ट्रोक। पंख जब ऊपर की तरफ फैलाता है बर्ड तो इसको कहते हैं upstroke. The downward and forward movement is called downstroke. और जब पंखों को नीचे की तरफ या आगे की तरफ फैलाता है तो इसको कहते हैं डाउन स्ट्रोक। ठीक है, तो इस तरह से आज हमने इस वीडियो में देखा कि बर्ड्स की क्या क्या बॉडी पार्ट्स होते हैं और वो हवा में कैसे उड़ पाता है।